Heloo Students, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में जहां पे हम पढ़ते स्टैंडर्ड 8 का चैप्टर लाइट और ये इसका पार्ट नंबर 5 है। तो बच्चों लास्ट वीडियो में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे अबाउट द ह्यूमन आई, कि ह्यूमन आई में या फिर ह्यूमन आई का स्ट्रक्चर कैसे होता है, उसमें कौन-कौन से पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं and how the image produce in a human eye, human eye कैसे काम करता है या फिर एक इमेज जो है वो प्रोड्यूस कैसे करता है। तो अभी बात करते हैं बच्चों की जो हमारा ह्यूमन आई में जितना भी इमेज या फिर जो कुछ भी इमेज फॉर्मेशन होता है ये हमारे आंख में कितने टाइम तक रहता है, जिसको हम बोलते हैं कि क्या कितने टाइम तक वो बने रहता है हमारे आंखों में, जिसको हम परसिस्टेंस ऑफ विजन भी बोल के कहते हैं बच्चों। तो इसका अगर बात किया जाए, कोई भी इमेज को अगर हम देखते हैं तो ये हमारे आंख में वन बाय आपका जो है सिक्सटींथ ऑफ एक सेकेंड या फिर एक सेकेंड को अगर हम 16 पार्ट में अगर डिवाइड करते हैं तो इतना टाइम तक जो है ये एक इमेज जो है हमारे ब्रेन में बने रहता है। तो सोचो आप लोग कोई भी <clears throat> कोई भी इमेज को या फिर एक सेकंड में अगर आप लोगों को 16 पिक्चर एक साथ दिखा दिया जाए तो आपको कैसे लगेगा? कुछ दिमाग में आ रहा है बच्चों? एक सेकंड में अगर हमको अगर 16 या 16 या फिर 16 से अगर ज्यादा पिक्चर अगर रैंडमली अगर आपको दिखा दिया जाता है तो हमें वो पिक्चर कैसे दिखेंगे? हमें वो से दिखेंगे कि वो जो है आपको मोशन में है। और इसी का इस्तेमाल करके इसी का इस्तेमाल करके क्या होता है बच्चों, आप लोग जो कार्टून की जो मूवीज जो लोग जो देखते हो ये सब बनाया जाता है, या फिर जो मूवीज हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या किया जाता है बच्चों, एक सेकंड में आपका जो है एक साथ 16 या फिर 16 से ज्यादा से ज्यादा पिक्चर को जो है हमने रैंडमली दिखाया जाता है, ताकि हमें लगता है कि ये जो है कार्टून या फिर एक जो पर्टिकुलर जो ऑब्जेक्ट है वो आपका मूवमेंट कर रहा है। तो हम लोग परसिस्टेंस ऑफ विजन क्या लिखेंगे बच्चों? परसिस्टेंस ऑफ विजन का मतलब यही था, the image that is form on retina that persist for one by sixteen of second. ये क्या होता है बच्चों, ये जो है हमारे आंख में जो है ये बनता है कितना, वन बाय सिक्सटीन सेकेंड तक ही आपका इमेज में हमारे या फिर हमारे आंखों के सामने जो है वो बनता है। इसी को हम क्या परसिस्टेंस ऑफ विजन बोल के भी कहते हैं। और इसी कॉन्सेप्ट को ही बेस्ड करके जितने भी एनिमेशन मूवी आपका बनाया जाता है, या फिर आपके ncert बुक में एक बहुत ही अच्छा एक एक्टिविटी दिया गया, आप लोग उसी को भी ट्राई कर सकते हो, जहां पे आप लोग क्या करना बच्चों, एक कार्डबोर्ड लेना और एक साइड पे एक चिड़िया बनाना और एक साइड पे उसका एक पिंजरा बना देना और कुछ इसी को जो है वो घुमाने की कोशिश करना। जब भी, भी ये आपका मोशन में आ जाएगा तो आपको क्या दिखेगा, ऐसा दिखेगा कि ये चिड़िया जो है वो किसके अंदर है, इसी पिंजरे के अंदर है, जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो। या फिर मैं आपको बहुत ही एक सिंपल सा एक्टिविटी बताता हूं जो आप खुद से भी ट्राई कर सकते हो। आप अगरबत्ती लेना, घर को जला देना उसको, और घर में जो है लाइट वाइट बंद कर देना और अगरबत्ती को जो है वो जोर से घुमाना बच्चों, जोर से जो है अगरबत्ती को घुमाना, तो आपको क्या दिखेगा, वो एक लाइट है, वो अगरबत्ती जो है वो जल रहा है, लेकिन जब भी आप लोग घुमाओगे ये आपको जो है एक सर्किल की तरह दिखेगा। आप इसको भी ट्राई कर सकते हो बच्चों।
तो परसिस्टेंट ऑफ विजन क्या करता है, एक इमेज हमारे रेटिना पर जितना टाइम तक बनता है और कितना टाइम तक बनता है, ये वन अपॉन सिक्सटीन सेकेंड तक बनता है। समझ में आया बच्चों? तो अभी तो बात आते हैं, इमेज तो बनता है, लेकिन हम कितना दूर तक एक इमेज या फिर हमारा आंख जो है कितना दूर से एक इमेज को देख सकता है या फिर कितना दूर तक देख नहीं पाते हैं, इसी को ही हम लोग बोल के कहते हैं। और इसको हम क्या बोल के कहते हैं बच्चों, the power of accommodation of eyes, या फिर हम लोग कितना देख पाते हैं, इसी को ही हम लोग the power of accommodation of eye बोल के कहते हैं। तो क्या बोल सकते हैं, the ability of eye to adjust itself to see the object at different distances. जैसे कि हम लास्ट वीडियो में भी बात की थी बच्चों कि दूर के चीजों को अगर हम लोग देखना है तो क्या होता है, हमारा जो लेंसेज जो रहता है वो एक्सपांड या फिर इलोंगेट हो जाते हैं, और अगर पास की चीजों को देखते हैं तो हमारा लेंस क्या होता है, वो थोड़ा सा आपका जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। ये बात हम लास्ट वीडियो में जान चुके हैं। तो वो कितना दूर तक या फिर कितना दूर तक देख सकते हैं या फिर कितने पास तक देख सकते हैं, चलिए इसको अभी अभी देखते हैं। तो क्या होता है बच्चों, इलोंगेट तो हो सकता है, हमारा जो लेंस जो है वो इलोंगेट हो सकता है, बट जब भी इसको कॉन्ट्रैक्ट किया जाए, ये क्या होता है, up to a certain extent तक ही ये कॉन्ट्रैक्ट हो पाता है, इससे ज्यादा और ये पिचक नहीं सकता। हो गया। तो वो कितना होता है बच्चों, जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पे क्या होता है, इलोंगेट हुआ है, मतलब यहाँ पे हम लोग फार्दर या फिर दूर की चीजें देख रहे हैं, और यहाँ पे क्या है, हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो आपका पास ही है। तो ये कितना कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है या फिर हम लोग कितना, तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, जो नियरर डिस्टेंस जो होता है ये बेसिकली 25 सेंटीमीटर होता है। अगर 25 सेंटीमीटर से पास कोई चीज हमारे पास आंखों के सामने अगर आ जाता है तो हम जो है इसी को क्लियरली देख नहीं पाएंगे। तो हमारा नियरर विजन कितना हो गया बच्चों, 25 सेंटीमीटर। 25 सेंटीमीटर के बाद हम सारी चीजों को क्लियरली देख पाते हैं, और ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से अगर आगे आ जाते हैं, जैसे 20 सेंटीमीटर हो गया, 15 सेंटीमीटर हो गया, यहां पे जो है हमारा लेंस जो है और वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता, और हमें जो है चीजें जो है वो धुंधला धुंधला दिखने लगते हैं बच्चों। और अगर फार्दर डिस्टेंस का बात किया जाए तो ये कितना होता है बच्चों, ये इन्फिनिटी होता है। तो क्या बोल सकता है, the least distance at which our eye can clearly seen an object is known as the nearer point. हो गया, या फिर डिस्टिंक्ट विजन, और वो कितना होता है, नियरर पॉइंट होता है 25 सेंटीमीटर। हम लोग जो है 25 सेंटीमीटर के बाद से सारे के सारी चीजों को जो है हम लोग इजीली देख सकते हैं। और ये कितना होता है, और फार्दर डिस्टेंस या मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होता है, इन्फिनिटी पे होता है। समझ में आया बच्चों, पावर ऑफ एकोमोडेशन क्या होता है? पावर ऑफ एकोमोडेशन क्या होता है, ability of adjusting of eye. हम जो जैसे लास्ट वीडियो में पढ़े थे कि हमारा आंख या फिर हमारा जो लेंस जो होता है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता है, तो वो कितना एडजस्ट होता है, कितना पास में एडजस्ट होता है, वो 25 सेंटीमीटर में। और फार्दर ऑब्जेक्ट का अगर बात किया जाए तो ये इन्फिनिटी पे ही आपका बनता है।
ये अगर नॉर्मल बात का किया जाए, बट बच्चों क्या होता है, कभी-कभी हमारे आंखों में डिफेक्ट आ जाते हैं या फिर कुछ डिजीज की वजह से हो या फिर कुछ और चीज़ की वजह से हो, तो हमारे आंखों क्या होता है, हम लोग ठीक तरह से देख नहीं पाते। या फिर आप लोग बहुत बार देखे होंगे कि छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं वो चश्मा लगाते हैं, जैसे कि एज अगर बढ़ जाता है फोर्टी, फोर्टी फाइव जैसे हो जाता है तो वो लोग भी जो है वो चश्मा लगाते हैं, कुछ लोग ठीक तरह से देख नहीं पाते। तो बच्चों अभी देखते हैं कि हमारे आंख के साथ ऐसा क्या हो सकता है या फिर क्या-क्या प्रॉब्लम हमारा आंख जो है वो फेस करता है। तो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं जिसको हम डिफेक्ट ऑफ विजन या फिर हमारे आंखों को कौन-कौन सी तरह का बीमारी हो सकता है जिसको हम डिफेक्ट ऑफ विजन बोल के कहते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहली बात किया जाए आता है आपका Myopia, और जिसको हम शॉर्ट साइटनेस भी बोल के कहते हैं, शॉर्ट साइटनेस। तो इसी केसेस में क्या होता है बच्चों, तो डिस्टेंस में जो ऑब्जेक्ट अगर रखा गया है वो हमें क्लियरली दिखता नहीं, but we can see the nearly object clearly. जो भी चीज हमारे पास में लग-, रखा हुआ रहता है तो हम लोग इसको क्लियरली देख पाते हैं। वेयरएज अगर दूर में रहे, जैसे कि आपके क्लास में एक बच्चा बैठा है, टीचर ब्लैक बोर्ड में क्या लिख रही है उसको क्लियरली विजिबल नहीं होता, बट वो अगर आगे चला आता है तो इसको जो है सारा का सारा लिखा हुआ आपको क्लियरली दिखता है। इसी चीज को हम लोग क्या बोल के कहते हैं बच्चों, Myopia या फिर शॉर्ट साइटनेस बोल के कहते हैं। यहाँ पे क्या होगा, डिस्टेंस के जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो हमें क्लियरली नहीं दिखेंगे, बट पास के ऑब्जेक्ट जो है हमें क्लियरली दिखेंगे। इसी कंडीशन को Myopia या फिर शॉर्ट साइटनेस भी बोल के कहा जाता है। तो इसको क्लियर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसी केसेस में हम लोग को जो है एक सुइटेबल डॉक्टर से चेक करवा के हम लोग एक लेंस का इस्तेमाल करते हैं। और किस तरह का लेंस जो है हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं बच्चों, इसी केसेस में हम लोग कनकेव लेंस यूज करते हैं। तो कौन सा लेंस, कनकेव, कनकेव लेंसेज का हम लोग यूज करते हैं। <clears throat> डॉक्टर से चेक करवा और उसी के हिसाब से कितना दूर से हम लोग देखने पाते हैं उसी के हिसाब से according to that the power, जितना पावर होता है उसी के हिसाब से हम लोग कॉन्केव लेंस इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> देन आ जाता है बच्चों Hypermetropia. ये इसका जस्ट उल्टा होता है, ये जस्ट इसका उल्टा होता है। जैसे कि आप लोग बहुत बार देखे होंगे कि जो <clears throat> बड़े लोग होते हैं या फिर जो जिनका एज फोर्टी, फोर्टी प्लस होता है, वो बुक को जो है वो कुछ डिस्टेंस पे लेके पढ़ते हैं, वो पास पढ़ नहीं सकते, वो पूरा का पूरा एक्सटेंड कर देते हैं। और जैसे कि इस फिगर में आप लोग देख पा रहे हो, थोड़ा सा हाथ पूरा स्ट्रेच कर देंगे और थोड़ा दूर से देखने की कोशिश करेंगे। तो इसी केसेस में क्या होता है, यहाँ पे जो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट जो होता है वो क्लियरली इनको दिखता है, बट पास के जो ऑब्जेक्ट होते हैं इनको क्लियरली नहीं दिखते। समझ में आया बच्चों? यहाँ पे क्या होता है, पास के ऑब्जेक्ट दिखते थे, दूर के नहीं दिखते थे। बट यहाँ पे क्या होता है, दूर के दिखेंगे, दूर में जो कुछ भी चीजें रखा गया वो सब दिखेंगे, लेकिन पास के जो चीजें हैं ये सब हमें नहीं दिखेंगे। इसी कंडीशन को क्या कहा जाता है बच्चों, Hypermetropia या फिर लॉन्ग साइडनेस भी बोल के कहा जाता है। और यहाँ पे भी वही सेम हम लोग एक लेंस यूज करेंगे जिसका नाम होता है कन्वेक्स लेंस।
By using of convex lens हम Hypermetropia की कंडीशन से हम लोग उभर सकते हैं या फिर ये ठीक हो सकता है। बट कुछ ऐसे भी डिजीज होते हैं बच्चों जो हम लेंस लगाने के बाद या फिर चश्मा लगाने के बाद भी जो है वो क्लियर नहीं हो सकते, और वो होता है आपका क्या, Cataract बच्चों। जैसे कि एज आपका बढ़ता हुआ जाता है तो हमारे रेटिना के ऊपर क्या होता है बच्चों, एक व्हाइट या फिर और you can say the grey colour का एक लेयर आने लगता है। जैसे कि ये वाला आप देख पा रहे हो, ये Cataract पर्सन का आया है। यहाँ पे देखो ये नॉर्मल आया है, लेकिन जैसे जिसको Cataract हो जाता है या फिर जिसको हम मोतियाबिंद भी बोल के कहते हैं, उसी कंडीशन में क्या होता है, इस आंखों के ऊपर एक मिल्की और क्लाउडी कलर का सब्सटेंस जो है आंखों के ऊपर बनने लगता है या फिर हमारे <clears throat> प्यूपिल के ऊपर। तो उसी कंडीशन में इसको क्या किया जाता है, इसको सर्जरी से ही इसको ठीक किया जा सकता है। हम डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर जो है इसको सर्जरी से निकालने की कोशिश करता है बच्चों। तो समझ में आया बच्चों, कुछ कुछ ऐसे भी हैं जो लेंसेज से क्लियर हो सकते हैं, कुछ ऐसे हैं जो लेंस से क्लियर नहीं हो सकते। इसको Cataract या फिर मोतियाबिंद भी बोल के कहा जाता है बच्चों। तो ये सब था कुछ डिफेक्ट ऑफ विजन बच्चों, जो कि पैदाइशी तो नहीं होता लेकिन लेटर ऑन स्टेज पे हमें देखने के लिए मिलता है। हो गया। तो हम लोग क्या-क्या ऐसे ट्रीटमेंट करें ताकि, या फिर हम लोग हमारे आंखों का केयर कैसे लें, हम लोग आंखों का कैसे कौन कौन से सावधानियां बरतें ताकि ये जो है हमें प्रॉब्लम ना हो। तो इसमें देखते हैं आपका केयर ऑफ आइज। तो सबसे पहला बात जो आता है, do not read in the too bright और टू डिम लाइट। ज्यादा से ज्यादा लाइट या फिर कम से कम लाइट में हमें पढ़ना नहीं चाहिए। डायरेक्टली जो है हमने आपका जो है वो डायरेक्टली ब्राइट लाइट की तरफ हम देखना नहीं चाहिए। हो गया। बुक ज्यादा से ज्यादा क्लोज में ही रखना नहीं चाहिए, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे ही हमें रखना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा दूर में या फिर ज्यादा से ज्यादा पास में ही रखना चाहिए। हम लोग जहाँ पे हम लोग ठीक ठाक लगे उसी के हिसाब से हमें देखना चाहिए। अगर हमारे आंखों में कुछ चला जाता है तो उसको रब नहीं करना चाहिए, रदर देन हम लोग कोल्ड वाटर से उसको धो सकते हैं। हमें एक बैलेंस डाइट या फिर जिन खाने में ज़्यादा से ज़्यादा vitamin A, vitamin C, E रहेगा, ये सब सारा का सारी चीज़ जो है हमें खाना चाहिए ताकि हमारा आंखों का जो या फिर हमारा आंख जो है वो हेल्दी बन सके, हेल्दी रह सके। और इन केस एनी प्रॉब्लम, जैसे कि हमें आंखों में कभी अगर ईचिंग होता है या फिर जलन होता है तो हमें जो है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट क्या होता है बच्चों, जो हमारे आंखों को देखते हैं या फिर आई का जो डॉक्टर जो होते हैं इनको ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहा जाता है। हो गया। तो इन डॉक्टर के पास जाके हमें उनके सलाह लेना चाहिए। तो ये सब होता है बच्चों क्या, केयर ऑफ आइज। तो ये तो हम जितना भी देखें ये सब क्या था बच्चों, एक तरह से हमारा डिफेक्ट ऑफ विजन जो बाद में हो सकता है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कुछ कुछ बच्चे या फिर कुछ कुछ लोग जो हैं वो पैदा होते साथ ही उनका, उनके पास विजन नहीं होता, होता है तो, या फिर जो Visually Challenged Person भी जिनको कहा जाता है, तो इन लोगों में क्या होता है चलिए देखते हैं। तो अगर सबसे पहला अगर बात किया जाए तो Visually Challenged Person वो लोग कैसे दिखते हैं, तो यहां पे दो बात आ जाता है बच्चों। एक होता है आपका पार्शियली और एक होता है आपका कंप्लीटली, या फिर जो बात करते हैं तो पार्शियली का मतलब क्या होता है, कंप्लीट। तो पार्शियली जो लोग आधा अधूरा देख सकते हैं, जिनका मतलब कुछ तो डिफेक्ट है लेकिन वो लोग थोड़ा बहुत देख सकते हैं। और कंप्लीट में क्या होता है, टोटली जो Visually Challenged Person जो होते हैं उन लोगों को बिल्कुल कुछ भी नहीं दिखता। तो इन दोनों के लिए आपका जो है अलग-अलग तरीके रहते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या तरीका ऐसे होता है। तो एक Visually Challenged Person का बात किया जाए, हो गया, तो some people face with disability, disability of vision, वो लोग जो लोग देख नहीं पाते, हो गया, दे कैन बी पार्शियल और कंप्लीट, वो लोग पार्शियली भी हो सकते हैं और कंप्लीट हो सकते हैं। <clears throat> तो इन ये सब लोग कैसे कैसे आपका जो है चीजों को देखते हैं। तो सबसे पहले बात आता है जो पार्शियली Visually Challenged Person होते हैं तो उनके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। उनके लिए कुछ ऐसे चीज लेके आएँगे जैसे कि वो लोग जो है क्लियरली देख सकें, जैसे कि बायोफोकल लेंस हम लोग यूज कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस या फिर मैग्नीफाइंग डिवाइस, अगर उनको छोटा बड़ा या फिर कुछ दिख रहा है तो वो लोग मैग्नीफाइंग लेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हो सकता है क्योंकि उनको दिख रहा है लेकिन वो लोग अच्छी तरह से देख नहीं पाते। तो इनके लिए हम लोग क्या क्या यूज करते हैं, जैसे कि ये आपका बायोफोकल लेंस है, ये आपका कॉन्टैक्ट लेंस, जो ये आपका मैग्नीफायर हो गया, ये सब क्या हो सकता है जो पार्शियली विजुअली चैलेंज होते हैं, जो आधा अधूरा देख पाते हैं या फिर कंप्लीटली मतलब थोड़ा सा बहुत उनका विजन है। बट जो लोग पूरे नॉन विजिबल होते हैं या फिर जो लोग कंप्लीटली, तो वो लोग क्या क्या करते हैं, वो लोगों को कैसे करना चाहिए। तो बच्चों सबसे पहले आता है जो लोग कंप्लीटली देख नहीं पाते, देख नहीं सकते, बट वो लोग टच कर सकते हैं, वो लोग सुन सकते हैं, तो वो उन लोगों के लिए कुछ इसी तरह का ही एड्स रहता है जो हम लोग बात करते हैं। तो टेक्चुअल रीडिंग, जिसके बारे में हम लोग आगे के वीडियो में पूरा कंप्लीटली पढ़ेंगे, जहां पे एक सिस्टम होता है जिसको हम लोग ब्रायल सिस्टम बोल के कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? ब्रायल, ब्रायल सिस्टम या ब्रायल सिस्टम कहा जाता है। वो लोग ये जहां पे इन लोगों को क्या करना होता है बच्चों, वो टच करके चीजों को पहचाना रहता है, कुछ कुछ डॉट्स बने हुए रहते हैं। नेक्स्ट आता है बच्चों उनको ऑडिटरी एड्स, मतलब जहां पे जैसे, उम, एक म्यूजिक हो गया, रेडियो हो गया, किसी से भी हम लोग इनको क्या कर सकते हैं ताकि वो लोग सुन के उनको पता चल सके कि ये आपका क्या हो रहा है, हो गया। अगर बात किया जाए जो कैसेट्स हो गया, रिकॉर्डर हो गया, टॉकिंग बुक्स हो गया, ये सब क्या आएंगे बच्चों, ऑडिटरी एड्स में आएंगे। देन नेक्स्ट आता है बच्चों इलेक्ट्रॉनिक्स एड। इलेक्ट्रॉनिक्स एड्स में क्या हो सकता है, जैसे कि टॉकिंग कैलकुलेटर हो गया, टेलीविजन हो गया, ये सब, ताकि इन लोगों को पता चले हो गया ये क्या क्या कर रहे हैं। तो अभी थोड़ा सा डिटेल्स में देखते हैं आपका क्या ब्रायल सिस्टम के बारे में। तो ब्रायल जो सिस्टम जो था बच्चों, ये आपका डिस्कवर हुआ था किसके हेल्प से, आपका जो एक इनका नाम था लुइस ब्रायल। हालांकि ये अलग बात है कि वो पैदाइशी जो थे वो पैदा होते साथ ही वो सब कुछ देख सकते थे या फिर उनका सब कुछ ठीक था, but due to an accident, एक एक्सीडेंट होने के बाद इनकी जो है वो विजन का लॉस हो गया, हो गया, और वो जो है वो थोड़ा सा या फिर कंप्लीटली वो ब्लाइंड हो गए। तो वो जो थे कंटिन्यूसली उनका जो चाहते थे कि वो कैसे अच्छे से पढ़ पाए या फिर कुछ और कर सकें, तो ये वो जो है वो कंटिन्यूसली कोशिश करने लगे। और लास्टली जो है वो एक ब्रायल या फिर ब्रायल स्क्रिप्ट वो डिस्कवर किए थे और डेवलप किए थे। वहां पे एक्चुअली क्या था, तो ब्राइली स्क्रिप्ट में अगर देखा जाए तो ये कुछ ऐसे डॉट्स से रिप्रेजेंट होता है। और यहाँ पे ऑलमोस्ट अगर बात किया जाए बच्चों 63 कैरेक्टर्स होते हैं। ये ब्राइली सिस्टम में क्या होता है, 63 कैरेक्टर्स होते हैं और ये सारे के सारे किस फॉर्म में रहते हैं, आपका रेज डॉट के फॉर्म में रहते हैं, समझ में आया? और हर एक लेटर, हर एक लेटर क्या होता है, on grid of six, six cell में आपका जो है वो लिखा हुआ रहता है। तो वहां पे जो भी इस ब्राइल सिस्टम को पढ़ेगा बच्चों तो वो क्या करेगा, वो उसको टच करना पड़ेगा। अगर कुछ भी अगर लिखा गया है तो वहां पे वो टच करके जो है इसको रीड करना पड़ेगा, ताकि इसको जो है एक्चुअली जो वर्ड से या फिर कुछ है उसको पता चल सके। आजकल तो बच्चों ब्राइल सिस्टम का आपका कीबोर्ड भी आ गया है, तो ये सिस्टम जो होता है ब्राइल स्क्रिप्ट, जिसको हम लोग ब्राइल सिस्टम ही बोल के कहा जाता है, जो एक टेक्चुअल या फिर हम लोग टच करके जो है इसको पहचान सकते हैं। और ये कौन डेवलप किया था, लुइस ब्राइल किया था। तो बच्चों चैप्टर समझ में आया? अगर समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे वीडियो आगे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी और एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।